Hello students, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्व तक की। CBSE बोर्ड के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड की भी कोर्सेज अवेलेबल है इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में, कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होगी। डेली प्रैक्टिस सेट्स के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, प्रैक्टिस भी करना रहेगा आपको। सो, हम क्या कर रहे हैं भाई, हमारा चैप्टर का टॉपिक है part second, the company becomes the diwan. Company क्या बनी है हमारी, दीवान बनी है, जिसका हम पार्ट सेकंड पढ़ने वाले हैं। पार्ट फर्स्ट याद है हमने क्या पढ़ा था या भूल गए? पार्ट फर्स्ट में हम ये पढ़ रहे थे कि कंपनी जब दीवान बनी, दीवान किसकी बनी, बंगाल की बनी, मद्रास की बनी और नहीं, बंगाल, बिहार और उड़ीसा की बनी, सॉरी। अब जब दीवान बनी तो दीवान के थ्रू क्या रिसोर्सेस, मतलब काफी अच्छा खासा पैसा अर्न होने लग गया था कंपनी के पास। ये सब हमने देखा था, लालच बढ़ता गया। अब क्या चाह रहे थे, जो कंट्री साइड यानी विलेज एरिया है वहां भी अपना अधिकार जताएं। क्या करें, वहां के लैंड को इम्प्रूव करें और क्या करें, एग्रीकल्चर को ज्यादा से ज्यादा, मतलब ऐसी क्रॉप्स उगवाएं जो इनके काम आए। यहाँ पे क्या करें, चीजें ज्यादा से ज्यादा ज्यादा से ज्यादा चीपर रेट में खरीदें और अपनी कंट्री में जाके क्या करें, अच्छे खासे दामों में बेचें। ये सब हमने देखा था। फिर हमने देखा था कि ये सब चीज़ों के कारण क्या हो रहा था कि दिक्कतें आ रही थी, काफ़ी ज़्यादा फेमाइन भी हुआ। क्यों? क्योंकि जब ये चीप दाम में कोई भी चीज़ खरीदेंगे, कोई भी प्रोडक्ट खरीदेंगे, तो जो दूसरे हैं जो बेच रहे हैं उनका तो नुकसान है, तो इसके कारण क्या होता है, फेमाइन आई थी, इतने लोग मारे गए थे, लगभग कुछ टेन मिलियन समथिंग हमने पढ़ा था। आया समझ में? फिर क्या हुआ, प्रोडक्शन कम हुआ, एग्रीकल्चर कम हुआ, है ना, आर्टिसन जो प्रोडक्शन है प्रोडक्ट का वो भी कम होने लग गया। तो इनके कारण नुकसान किसको हुआ भाई, कंपनी को नुकसान होने लग गया। तो कंपनी को ये बात समझ में आ गई कि जब इकोनॉमिक क्राइसिस हो रहे हैं, जब इतनी दिक्कतें हो रही हैं, तो दिक्कत हमारे लिए भी होगी, हमारी भी कमी होगी, मतलब हमें भी, हमारी भी जो कमाई है, रेवेन्यू है, वो भी रुकेगा। तो क्या लेकर आए, एक सिस्टम लेकर आए। कौन सा सिस्टम, परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम। उसमें क्या था, उसमें इनका फोकस था कि भाई एक परमानेंट रेवेन्यू हम जो है अर्न करा करेंगे, एक जो है रेगुलर फ्लो ऑफ इनकम रहेगी कि इतना हमें चाहिए रहेगा, इतनी हमारी इनकम आएगी। बाकी जमींदार क्या करेंगे साथ में, जमींदार जो है लैंड के इंप्रूवमेंट के लिए काम भी करते रहेंगे। इसमें थोड़ा फायदा जमींदार का क्या हो रहा था कि अगर उनका प्रोडक्शन लैंड का बढ़ रहा था, बट उन्हें क्या था, रेवेन्यू तो उतना को उतना ही देना पड़ रहा था, फिक्स था ना, परमानेंट हो गया था कि इतना है इतना ही रहेगा। अब चाहे जो है जमींदार कम करे या जमींदार ज्यादा करे, ये चीज क्या रहने वाली, फिक्स रहने वाली है। ये सारा सब कुछ हमने बहुत अच्छे से पढ़ा था। सो, अब आप क्या कर दो, आप फटाफट से लाइक कर दो क्योंकि मैंने रिकॉल करा दिया है मेरे मोटिवेशन के लिए, और शेयर कर दो अपने क्लासमेट्स को कि भाई जो है चैप्टर टू, मतलब जो चैप्टर थ्री हमारा चल रहा है, तो चैप्टर थ्री का हमारा जो कंपनी बिकेम्स the दीवान, उसका जो है थर्ड, जो सेकंड पार्ट सॉरी स्टार्ट होने वाला है। ठीक है, आपको क्या करना है मैंने बता दिया, शेयर कर दीजिए और कमेंट करके बता दीजिए कि आप रेडी हैं तो हम स्टार्ट करें। अच्छा मुझे बताइए, जो कंपनी बिकम हम दीवान पढ़ रहे थे पार्ट फर्स्ट, उसमें जो परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम आया था, जो परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम आया था वो उस टाइम पे गवर्नर जनरल, जो बंगाल के गवर्नर जनरल कौन थे जो गवर्नर जनरल थे उस वक्त कौन थे, ये इंपॉर्टेंट है, बताओ मुझे कमेंट में बताओ फटाफट से अभी के अभी। सो, हम ये देखते हैं द प्रॉब्लम। प्रॉब्लम क्या आई? परमानेंट सेटल सिस्टम तो आया, जो परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम है वो तो आया, बट उसमें प्रॉब्लम क्या आई ये हम पढ़ने वाले हैं आगे। क्यों? क्योंकि चीज अगर सही होती तो हमेशा वैसे ही चलती रहती, बट हमने देखा कि बदलाव आते रहते, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रोज कॉन्स हमें मिल ही जाते हैं। The permanent settlement however created problem. अब पहले तो अच्छा लगा कि एक रेगुलर फ्लो ऑफ इनकम रहेगी, बढ़िया है, इतना आता रहेगा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं कि इतना आना ही आना है पैसा। बट परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम के कारण क्या हुई, प्रॉब्लम क्रिएट हुई, दिक्कतें जरा क्रिएट होने लग गई। Company officials soon discovered that the zamindar were in fact not investing in the improvement of land. जो कंपनी ऑफिशियल्स है उन्हें धीरे धीरे डिस्कवर, मतलब ये बात उन्हें पता चली, क्या पता चली कि जो जमींदार हैं वो क्या कर रहे हैं, वो लैंड के इम्प्रूवमेंट पे कुछ भी इन्वेस्ट नहीं कर रहे, मतलब लैंड का जो इम्प्रूवमेंट है उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जा रहा। जबकि जो कंपनी थी, कंपनी का फोकस क्या था कि लैंड का इम्प्रूवमेंट हो तो इनका फायदा होगा। बट जो जमींदार थे जिन पे ये सोच के भरोसा किया गया, जमींदार किसको बनाए गए थे, जमींदार बनाने की ड्यूटी किसको दी थी, मतलब किसको अपॉइंट कर दिया था जमींदार, जो राजा थे, जो तालुकदार थे, उनको क्या बना दिया कि आप जमींदार हो, आप क्या करोगे, आप रेंट लोगे पीजेंट से और हमें रेवेन्यू दोगे, ठीक है। रेवेन्यू फिक्स कर दिया था परमानेंट सेटलमेंट के तहत हमने देखा था। फायदा किसका हो रहा था, बाद बाद में जमींदार का होने लग गया था। क्यों? क्योंकि भाई इनके लिए तो फिक्स रेवेन्यू था, बाकी इनकी अर्निंग ज्यादा से ज्यादा हो रही होगी, प्रोडक्शन हो रहा होगा, बट हमें तो क्या करना है, जो कंपनी को तो फिक्स रेवेन्यू देना ही है। कंपनी को ये पता चल गया कि जो भाई हमारे जमींदार से ढंग से काम, मतलब ये इंप्रूव नहीं कर रहे, लैंड के इंप्रूवमेंट पे कोई इनका इन्वेस्टमेंट नहीं है, तो ये ये बात ये लोग जान गए थे, ठीक है। लैंड के जो इम्प्रूवमेंट पे कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे। The revenue that had been fixed was so high that the zamindars found it difficult to pay. अब जो रेवेन्यू था, जो लैंड का रेवेन्यू था, क्या था, वो इतना ज्यादा फिक्स था, मतलब the revenue that had been fixed was so high, मतलब जो रेवेन्यू फिक्स कर रखा था वो इतना ज्यादा हाई था कि the zamindar found it difficult to pay. Zamindar को ये लगने लग गया था कि पॉसिबल नहीं है कि हम पे करें, उनको ये लगने लग गया था कि हम कहाँ से लैंड का इंप्रूवमेंट है कुछ भी करें जब हमारे जो रेवेन्यू हमको हमसे मांगा गया है वो इतना ज़्यादा हाई है और वो भी फिक्स्ड है, उसमें ना कम आप कर रहे हैं ना ज़्यादा कर रहे हैं, फिक्स कर रखा है, तो पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, हमें अफोर्ड नहीं हो कर पा रहे हैं हम कि हम आपको दे पाए, इतना हमसे नहीं हो पा रहा है। Anyone who fail to pay the revenue loss is zamindari. अब अंडरस्टूड है पनिशमेंट के तौर पे कि अब आप जमींदारी पे नहीं कर पा रहे तो हमने किस बात का जमींदार बनाया, ठीक है, हटो, हम हटाओ, हम हटा रहे हैं आपको जमींदारी से।
तो जो भी फेल हो जाता था पे करने में किस चीज को, रेवेन्यू, तो उसकी क्या जमींदारी उससे छूट जाती थी, चली जाती थी। आया समझ में? हम क्या देख रहे हैं, हमने परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम के बारे में तो जाना, बट उसमें अब दिक्कतें क्या क्या आ रही थी, दिक्कतें आ रही थी, दिक्कतें क्या हो रही थी कि चीज़ें फिक्स थी। अब इतना ज़्यादा फिक्स कर रखा था इन्होंने रेवेन्यू जो है ज़मींदार पे नहीं कर पा रहे थे। वो क्या बोल रहे थे कि हमसे नहीं पे पाएगा क्योंकि आपने बहुत ज़्यादा रेवेन्यू फिक्स किया है। और जो ज़मींदार है वो लैंड के इंप्रूवमेंट में भी कोई ज़्यादा ध्यान नहीं, इन्वेस्टमेंट नहीं दिखा रहे थे। फिर हमने देखा कि ज़मींदार जो फेल हो जाते थे, पे करने में फेल हो जाते थे रेवेन्यू, उनसे ज़मींदारी छीन छीन ली जाती थी। आया समझ में? आगे बढ़े, चलो। Numerous zamindaris were sold off at auctions organized by the company. अब जब जमींदारी क्या छिनती जा रही थी तो इनकी नीलामी होती जा रही थी। ऑक्शन होना यानी नीलामी होना, हम बोलते हैं ना घर का ऑक्शन हो रहा है, बंगलों का ऑक्शन हो रहा है, यानी नीलामी हो रही है। वो नीलामी क्या होती है, अपने मूवीज या सीरियल्स में देखा होगा कि कोई बोलेगा एक करोड़, तो फिर वो वहां से सामने से बोलेंगे एक करोड़ एक, एक करोड़ दो, फिर इतने में कोई तीन बोलेगा तो दूसरा बोलेगा एक करोड़ दस हजार, दस, एक लाख, ऐसा कुछ करके बोलते हैं। तो ये क्या बता रहे हैं, बेसिकली बता रहे हैं नीलामी, इस तरीके का ऑक्शन ऐसा हुआ तो जो काफी सारी जमींदारी क्या नीलामी में चली गई। किसने ऑर्गेनाइज करी थी? कंपनी ने। फायदा तो कंपनी का हो रहा था। By the first decade of the nineteen century the situation changed. अब भाई सिचुएशन में बदलाव कब आया है ना, जो स्थिति थी उनमें बदलाव कब आया, उनमें बदलाव आया first decade of the nineteen century. कब? नाइनटीन सेंचुरी के पहले दशक में कुछ क्या बदलाव देखने को मिले। The prices in the market rose and cultivation slowly expanded. हमने देखा था ना कल्टीवेशन क्या हो गया था, कोलैप्स हो गया था, ऑलमोस्ट डिक्लाइन एंड कोलैप्स हो गया था, जिसके कारण फेमाइन आया था, ये हमने देखा था। बट सिचुएशन चेंज हुई। सिचुएशन क्या चेंज हुई, जो प्राइस है, जो दाम है वो बढ़ने लग गए। क्या होता था, बेचारे जो बेच रहे हैं सामान वो क्या कर रहे हैं कि कम दामों में उन्हें बेचना पड़ रहा है, चीप से चीप रेट में जो ब्रिटिश कंपनी है खरीदना चाह रही थी, खरीदती थी, तो नुकसान हो रहा था। तो नुकसान के कारण इन्होंने बोला कि हटो, हमें जब फायदा ही नहीं हो रहा है तो हमें कोई प्रोडक्शन नहीं करना। आर्टिजन्स ने अपना काम छोड़ा, जो कल्टीवेशन है, फार्मिंग है, वो भी बंद हुई। बट सिचुएशन चेंज हुई, अब जो दाम बढ़े, the price in the market rose, market में प्राइसेस बढ़े, रोज मतलब राइस है ना, बढ़े, ठीक है। और कल्टीवेशन स्लोली एक्सपांडेड, कल्टीवेशन क्या हुई, एक्सपांड हुई, बढ़ी, ठीक है। This meant an increase in the income of the zamindars, but no gain for the company since it could not increase the revenue demand that had been fixed permanently. अब इसके कारण क्या प्रॉब्लम आई, इनको तो फायदा हो गया, प्राइस बढ़ी, अच्छी खासी कमाई हो रही है, साथ में कल्टीवेशन भी बढ़ गया, बट नुकसान किसका हो रहा था, नुकसान कंपनी का हो रहा था। कंपनी का नुकसान क्यों हो रहा था, कोई मुझे कमेंट में बताएगा, फटाफट से बताओ।
फटाफट से ये बताओ कि अभी तक कंपनी फायदे में थी तो अभी कंपनी का नुकसान अचानक से क्यों होने लग गया? जब भाई कल्टीवेशन बढ़ गया, मार्केट में प्राइस बढ़ गई, तो जो हमारे जो कंपनी है बेचारी उनका नुकसान क्यों होने लग गया? वो इसीलिए होने लग गया कि इन्होंने फिक्स कर रखा था रेवेन्यू। अब क्या हो रहा था, जब प्राइस बढ़े, कल्टीवेशन बढ़ा, तो जमींदार से उनका फायदा होने लग गया, जमींदार का फायदा होने लग गया, बट जो कंपनी का नुकसान इसलिए हुआ क्यों, रेवेन्यू इन्होंने फिक्स रखा था ना, उस टाइम पे इन्होंने लगा कि भाई ये तो कम कमा पा रहे हैं बट हमने रेवेन्यू ज़्यादा रखा है तो ये जैसे भी दे इन्हें देना पड़ेगा, तो दे पा रहे हैं तो ठीक, नहीं दे पा रहे तो उनकी जमींदारी छीन ली जाती थी। बट जब सिचुएशन चेंज हुई, मार्केट में डिमांड बढ़ी, मतलब मार्केट में प्राइस बढ़ा, हमने देखा कल्टीवेशन भी बढ़ा, तो जमींदार को फायदा होने लग गया, उनकी अर्निंग अच्छी होने लगी। अब अर्निंग अच्छी होने लग जाए, हो गई है, बट सेटलमेंट तो परमानेंट है ना, कि रेवेन्यू तो आपको इतना ही देना है। जैसे कि मैंने बताया कि आपसे कहा था कि एक लाख मतलब पचास हजार आपको जो है रेवेन्यू देना ही देना है। अब बेचारे जमींदार की अर्निंग सत्तर हजार हो रही हो, सेवेंटी थाउजेंड हो रही हो, एट्टी थाउजेंड हो रही हो, तो तब भी उसे देना पड़ रहा था, उसको दिक्कत हो रही थी। बट जब उस जो जमींदार है उसकी कमाई हो गई टू लैक्स, दो लाख उसकी कमाई होगी, बट अभी भी उसे कितना रेवेन्यू देना है, पचास हजार, तो फायदा हुआ ना, क्योंकि इन्होंने फिक्स रखा है, बढ़ा नहीं सकते। या तो ऐसा कर लेते कि अगर आपकी इतनी इनकम है, एट्टी थाउजेंड आप अर्न कर पा रहे हो, तो आप चलो उसके हिसाब से हमें दस हज़ार, ट्वेंटी थाउजेंड इतना दे दो। अगर आपकी टू लैक्स हो गई तो उसके हिसाब से आप हमें फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड दे दो। ये करते तो बढ़िया रहता, बट इन्होंने क्या कर रखा था, परमानेंट कर रखा था। अब नुकसान होने लग गया, तो वही वो कह रहे हैं कि इसके कारण क्या हो गया, this meant an increase in the income of zamindar. जमींदार की तनख्वाह में तो, इनकम में तो बढ़िया वो हुआ, बहुत अच्छा इजाफा हो गया, उनको तो बढ़िया फायदा मिल रहा था। This meant an increase in the income of zamindars, but no gain, no gain for the company since it could not increase revenue demand that had been fixed permanently. वो कुछ इंक्रीज नहीं कर सकती, क्यों? क्योंकि उन्होंने तो भाई पत्थर में लकीर जो खींचने वाली बात हो जाती ना, कह दिया था, क्या कह दिया था कि रेवेन्यू परमानेंट रहेगा। अब इनका तो फायदा होने लग गया, आया समझ में? तो इससे दिक्कत किसको होने लग गई? दिक्कत होने लग गई कंपनी को। प्रॉब्लम किसको होने लग गई? प्रॉब्लम होने लग गई ब्रिटिश कंपनी को। आगे बढ़े, चल आगे बढ़ते। Even then the zamindars did not have an interest in improving the land. But फिर भी जो जमींदार थे उनको लैंड में इंप्रूवमेंट का कोई भी इंटरेस्ट नहीं था। जबकि हमने देखा था जब परमानेंट सेटलमेंट आया था तो इन्होंने इसीलिए जमींदार्स को अपॉइंट किया था कि आप क्या करिए, हमें रेवेन्यू दीजिए, जो किसानों से रेंट कलेक्ट कीजिए और हमें रेवेन्यू दीजिए। साथ में आपको काम क्या करना है, आपको जो लैंड है उस पर भी ध्यान देना है, उसको भी इंप्रूव करना है। बट अभी भी जमींदार सब तो क्या बोल रहे थे कि भाई हमारा जो है आपने इतना ज्यादा फिक्स कर रखा है रेवेन्यू, हम पे ही नहीं कर पाते, तो हम जमींदारी कैसे संभालें। बट अब अर्निंग भी ज्यादा हो रही थी तो भी जो जमींदार थे वो क्या कर रहे थे, तब भी वो लैंड पर फोकस नहीं कर रहे थे। इवन देन तब भी the zamindar did not have an interest in improving the land. तब भी जो जमींदार थे उनका कोई भी ऐसा इंटरेस्ट नहीं था कि लैंड की चीजों में, लैंड में कुछ हम इंप्रूवमेंट करें। ठीक है, आया समझ में?
Some had lost their lands in the earlier years of the settlement. Others now saw the possibility of earning without the trouble and risk of investment. काफी लोगों ने तो अपना लैंड तभी खो दिया था बेचारे जब रेवेन्यू नहीं पे कर पा रहे थे। हमने देखा था ना कि उनसे उनकी जमीन छिन जाती थी या ऑक्शन में बेच दिया जाता था, जमींदारी छीन ली जाती थी। तो काफी लोगों ने तो भाई उस टाइम पे अपना क्या था, लैंड ऑलरेडी खो चुके थे। बट जो अभी के लोग थे, जो अदर लोग थे, other now saw the possibility of earning without the trouble and risk of the investment. जो अदर लोग थे, जो अभी के थे, उनको क्या होने लग गया था, उनको तो भाई फायदा था, तो उनको ऐसा नहीं लग रहा था कि इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। तो उनको लगा कि अर्निंग जो है, हम इन्वेस्टमेंट का टेंशन हम ना लें, हम इन्वेस्टमेंट का रिस्क क्यों लें, हमारी तो अर्निंग अच्छी खासी हो रही। तो वो इस चीज़ को लेके इतना ज़्यादा मतलब टेंस नहीं थे बेसिकली। आया समझ में? क्यों नहीं थे? जब अर्निंग हो रही है और लैंड पे तो हम पहले भी ध्यान नहीं देते थे, अभी भी नहीं देंगे, बट अभी तो हम अर्निंग पे फोकस करेंगे। अब जो पहले ही लैंड खो चुके तो उनकी बात और थी। As long as the zamindars could give out the land to tenants and get rent, they were not interested in improving the land. अब जमींदार्स का काम क्या होता है? मैं अगर ज़मींदार हूँ तो मैं यही कहूँगी ना, कोई आएगा किसान मुझसे, मुझसे मांगने की भाई आप क्या करिए, आप मुझे मालिक जो है अपना लैंड दे दीजिए, मैं आपको इतना पे करूँगा, इतना आपको उसके बदले भरपाई करी जाएगी, तो मेरा तो फ़ायदा हो रहा है, तो मैं लैंड के इंप्रूवमेंट पे क्यों ध्यान दूँ, मुझे क्या करना, मैं तो वो लैंड किराए पे उस पर दे दूंगी और बढ़िया रेंट कमाऊंगी। तो ऐसे ही जो ज़मींदार से बढ़िया रेंट कमा रहे थे, तो उनका लैंड इंप्रूवमेंट में कोई भी खास इंटरेस्ट नहीं था कि हमने तो रेंट पे दिया है, उसको इंप्रूव करके हमें क्या करना है, रेंट पे मिल दे रहे हैं, पैसा अर्न हो रहा है, क्या करेंगे इंप्रूव करके भाई, हमारी तो कमाई से मतलब है हमें। As long as the zamindars could give out the land to tenants and get rent, they were not interested in improving their land. भाई उनको कोई इच्छा नहीं थी कि हम लैंड को क्या करें, इम्प्रूव करें। क्यों करें भाई? क्योंकि जो टेनेंट्स को वो किराए पे दे रहे थे, दे रखा था, हम क्यों करें, हमें क्या करना है, हमें कोई दिक्कत नहीं, हमारा काम चल रहा है बढ़िया से मक्खन जैसा, हमारा बढ़िया अर्निंग हो रही है, हमें नहीं लैंड को इम्प्रूव करना। बट इससे प्रॉब्लम किसको हो रही थी? इससे प्रॉब्लम हो रही थी कंपनी को। और कंपनी का तो बेचारी मजबूर थी, जो सेटलमेंट भी फिक्स कर रखा था, परमानेंट कर रखा था, ना कम ना ज्यादा। आया समझ में? आगे बढ़े। चलो। On the other hand, in the villages, the cultivator found the system extremely oppressive. अब क्या था, अगर बात करें किसकी, विलेज की, इन द विलेजेस, भाई गांव की बात करें, जो कल्टीवेटर थे, जो मतलब जो फार्मिंग करते थे, उनको ये जो सिस्टम है बहुत ज़्यादा ऑपरेसिव लगा, मतलब ऐसा लग रहा था कि बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, परेशानी हो रही थी। तो किसको दिक्कत हो रही थी? जो विलेजेस के में लोग थे उनको दिक्कत होने लगी थी, जो कल्टीवेट करते थे। जमींदार को हटा दो भाई, उन्होंने तो रेंट पे दिया, बढ़िया रेंट मिल रहा है उन्हें, बट जो किसान है उनका क्या, उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी। The rent he paid to the zamindar was high and his right on the land was insecure. जो वो रेंट जमींदार को पे करते थे वो क्या था, बहुत ज़्यादा हाई था, मैनेज नहीं कर पा रहे थे, अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे देना, मतलब वो नहीं दे पा रहे थे बेसिकली। तो जो रेंट था The rent he paid to the zamindar was high and has no right uh, and his right on the land was insecure. और जो भाई उनका लैंड पे जो राइट था, मतलब जो रेंट पे वो ले रखे थे, वो भी इनसिक्योर था कि कब छिन जाए भैया, हम इतनी मेहनत से फसलें बो रहे हैं, कब हमसे छिन जाए लैंड हमें पता ही नहीं, कब हमसे ले लिया जाए हमें पता ही नहीं, हम जो रेंट हम पे कर रहे हैं वो रेंट बहुत ज़्यादा हाई है। तो विलेजेस जो विलेजर्स थे उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी, ठीक है, जो कल्टीवेशन करते थे। To pay the rent, he had to often take a loan from the moneylender, and when he failed to pay the rent, he was evicted from the land he had cultivated for generations. अब आप बताइए कि बेचारों से इतना ज़्यादा हाई रेंट लिया जाता था कि अब वो फसलें बो रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, क्रॉप्स ग्रो कर रहे हैं, उसमें इरिगेशन कर रहे हैं, पूरी प्रोसेस कर रहे हैं, बट अगर एक बार भी उन्होंने रेंट देने में चूक करी तो पूरी जो उनकी मेहनत करी की करी है सब पानी में मिल जाती थी। तभी उनको इस बात की इनसिक्योरिटी रहती थी और इस डर से बेचारे कहीं ना कहीं से अरेंज करके रेंट देते होंगे। क्यों? क्योंकि इतनी मेहनत करके, जान झोंक के, फिजिकल वर्क करके, मेंटल वर्क करके क्या करें, फसलें बो रहे हैं, और एक बार अगर रेंट पे ही नहीं करो तो सारी की सारी मेहनत गई पानी में, वो किसी और के पास चला जाएगा, वो उनसे छीन लिया जाएगा। तो वही कह रहे हैं कि टू पे द रेंट, भाई कई बार रेंट पे करने के लिए इन्हों इनको जो मनी लेंडर हैं, जो मनी जो पैसे वगैरह देने का काम करते होंगे, है ना, उधार जो पैसे देते ना वो देने का काम करते होंगे, तो उनसे रेंट ये लेते थे। अब जब उनसे रेंट के लिए पैसे लेंगे तो उनको भी तो पे करना पड़ेगा ना, वो भी तो इंटरेस्ट वगैरह चार्ज करेंगे। मतलब आप मेरे पास आए कि भाई मैम हमें आप थोड़ा जो है उधार दे दीजिए क्योंकि हमें क्या है रेंट पे करना है, तो मैं बोलूँगी ठीक है मैं दे देती हूँ, बट जब आप वापस करेंगे ना तो इतना इंटरेस्ट एक दो परसेंट या तीन चार पाँच परसेंट जितना भी मैं इंटरेस्ट के साथ लूँगी, ठीक है। तो क्या है भाई, आप बेचारे वहाँ रेंट पे करने के लिए ऑलरेडी उधार ले रहे हो और यहाँ और आप पे इंटरेस्ट जोड़ा जा रहा है, तो बेचारे दोनों तरफ से मार खा रहे थे। To pay the rent he had to often take a loan from the money lender. कई बार जो है मनी लेंडर से लोन लेना पड़ जाता था। And when he fail to pay the rent, अगर वो रेंट फेल मतलब पे करने में फेल हो गया, नहीं पे कर पाया, he was evicted from the land he had cultivated for generations. मतलब जो उनकी जनरेशन टू जनरेशन, जो इतने वक्त से कह लीजिए, इतने टाइम से जो उस फसल पे काम कर रहे हैं, जो वही फसलें बो रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, उसमें उनकी जान झोंक दे रहे हैं, कभी भी छीना जा सकता है। अगर उन्होंने रेंट पे नहीं करा तो उनसे क्या करा जाएगा, उनको एविक्ट कर दिया जाएगा। एविक्ट आप जो है अगर आप रियलिटी शोज देखते तो उसमें एक वर्ड सुनते हो ना, एविक्शन, एविक्ट कर देना, हटा देना, तो बेसिकली तो ये भाई उनको हटा दिया जाता था। आया समझ में? पहली बात, जमींदार को फायदा हो रहा था। जमींदार क्या कर रहे थे भाई, वो लैंड को इम्प्रूव करने में उनका कोई भी इंटरेस्ट नहीं था क्योंकि उनको अच्छा खासा फायदा होने लग गया था। वो क्या करते थे, अपने जो लैंड है वो किराए में दे देते थे और अर्न करते थे। तो जब किराए में किराया आ रहा है, लैंड किराए से दे रखा है ना, तो क्यों ही इंप्रूव करेंगे, क्या करना हमें इंप्रूव करके, किराया बढ़िया आ रहा है, हमें कोई डर नहीं है। बट इसके कारण जो दिक्कतें थी किनको हो रही थी, जो दिक्कतें हो रही थी जो भाई कल्टिवेटर्स थे उनको हो रही थी। उन पर जो रेंट लिया जाता था, जो उनसे रेंट मांगा जाता था, बहुत ज़्यादा हाई रहता था कि वो पे नहीं कर पाते थे, ठीक है। अब जब रेंट देना है तो रेंट डर के कारण वो क्या करते थे भाई, मनी लेंडर से उधार लेते थे।
अब अगर एक भी बार लैंड जो है उनको रेंट देना चूका, किराया देने में वो चूके, तो क्या हो गया, फिर उनको जनरेशन उनकी, मतलब जो उन्होंने इतनी मेहनत की है, जो इतने टाइम से फसल उगा रहे हैं, वो सब उनसे छीन ली जाती थी। आया समझ में? इतना समझ में आया कि नहीं आया? फटाफट से कमेंट में बताओ और ये कर दो भाई, लाइक करा कि नहीं करा, भूले तो नहीं कहीं आप लाइक करना, कहीं आप अपनी जिम्मेदारी भूल तो नहीं गए। आगे बढ़े, कर दिया लाइक, चल फटाफट से आगे बढ़ते। A new system is devised. अब इससे पहले कौन सा सिस्टम चल रहा था? परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम चल रहा था, जहां पे हर चीज बड़ी परमानेंट थी। ज्यादा कमाओ तो भी उतना ही रेवेन्यू, कम कमाओ तो भी उतना रेवेन्यू, तो परमानेंट सेटलमेंट हमने पढ़ा। मैंने आपसे क्वेश्चन कहा था, पूछा था बेसिकली कि गवर्नर जनरल बंगाल के उस वक्त कौन थे, तो आपको याद आया अभी तक कि नहीं आया? कौन थे? चार्ल्स कॉर्नवालिस। कौन थे? चार्ल्स कॉर्नवालिस। ठीक है, अब आ गया याद, चलो। A new system is devised. अब भाई क्या था वो सिस्टम देखते हैं। By the early 19th century, many of the company officials were convinced that the system of revenue had to be changed again. कब की बात है भाई? अर्ली नाइनटीन सेंचुरी से ये चीज़ देखी गई, कंपनी ऑफिशियल्स वो इस चीज़ को लेके अब बात करने लगे, कहने लग गए, कन्विंस हो गए इस चीज़ को लेके कि अब जो है रेवेन्यू सिस्टम जो है चेंज करना पड़ेगा भैया। ये जो परमानेंट सेटलमेंट है ये भाई बहुत जान ले रहा है। क्यों? क्योंकि हमें उतना ही मिल रहा है, वो अच्छा खासा कमा रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, और हमें रेवेन्यू तो सिर्फ उतना का उतना ही मिल रहा है, और वो लोग जो है लैंड को इम्प्रूव भी नहीं कर रहे। तो अब क्या करना है, ये जो सिस्टम है, ये जो सिस्टम है इसको बदलने की जरूरत है। The system of revenue had to be changed again, दोबारा इसको बदलने की जरूरत है। How could revenues be fixed permanently at a time when the company needed more money to meet its expenses of administration and trade? Company का लालच था भाई अपना एडमिनिस्ट्रेशन, अपनी टेरिटरी, अपना ट्रेड बढ़ाना, अपना ट्रेड, अपने खर्चे मीट करना। तो जब रेवेन्यू फिक्स्ड है तो उस फिक्स्ड रेवेन्यू से कैसे पॉसिबल है कि अपना खर्चा मिल पाए, है ना, अपना खर्चा जो है निकल पाए। तो खर्चे पे खर्चा था बहुत ज़्यादा, तो इन्होंने सोचा कि अब ये सिस्टम बदलना पड़ेगा, क्योंकि इस सिस्टम के साथ ये पॉसिबल नहीं था कि हम अपने जो एक्सपेंसेस, जो खर्चे हैं भाई, उनका भुगतान कर पाएँ। तो how could revenue be fixed, भाई how could revenue be fixed permanently at a time when the company needed more money to meet its expenses of administration and trade. भाई ऐसा वक्त, ऐसा पीक पॉइंट जब कंपनी को अपने एडमिनिस्ट्रेशन, अपनी जो है ट्रेड को बढ़ाने, बढ़ाना था, उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा पैसा चाहिए था, तो उस वक्त ये परमानेंट जो है सेटलमेंट क्या था, काम नहीं आ रहा था, बिल्कुल भी काम नहीं आ पा रहा था। तो कंपनी कैसे चैन से बैठती, कैसे शांत बैठती, आप ही बताइए। शांत तो ये बैठ ही नहीं सकती, जब दूसरे का हक छीन सकती तो खुद का जब कुछ नैया डूब रही हो तो कैसे शांत बैठेगी, आप खुद ही सोचिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
In the northwestern provinces of Bengal Presidency, most of this area is now in Uttar Pradesh. An Englishman called Holt Mackenzie devised the new system in which came into effect in 1822. अब कहाँ की बात हो रही है? ये बात हो रही है in the north western province of Bengal Presidency, most of this area is now in Uttar Pradesh. मतलब जो एरिया है नाउ अब उत्तर प्रदेश में, कहाँ की बात हो रही है? In the north western provinces of Bengal. ठीक है, बंगाल प्रेसिडेंसी के नॉर्थ वेस्ट साइड की बात हो रही है, जिस एरिया को अब मतलब उत्तर प्रदेश, जो अब काफी कुछ एरिया उत्तर प्रदेश में आता है। An Englishman called Holt Mackenzie, एक इंग्लिशमैन थे, कौन कौन थे वो Englishman? Holt Mackenzie devised the new system which is came into effect in 1822. एक नया सिस्टम लेकर आए, क्योंकि परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम से तो काम नहीं बन रहा था, तो एक नया सिस्टम लेकर आए कब? 1822 में। He felt that the village was an important social institution in North Indian society and needed to be preserved. उनको ये मानना था, उनको ये लगा कि जो विलेज है, जो गांव है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, गांव होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो भाई इसको प्रिजर्व करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। He felt that the village was an important social institution, एक इंपॉर्टेंट सोशल इंस्टीट्यूशन है गांव का होना का नॉर्थ इंडियन सोसाइटी की बात करें तो भाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इसको प्रिजर्व करना, इसको संभाल के चलना कि कहीं ये ख़त्म ना हो, इसको प्रिजर्व रहे, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। किसकी बात हो रही है? विलेज की। ठीक है। Under his direction, collectors went from village to village, inspecting the land, measuring the fields and recording the customs and rights of different groups. अब क्या करते थे, इनका जो फोकस था कि भाई इनको प्रिजर्व करने की ज़रूरत है, है ना, इसको संभाल के रखने की ज़रूरत है, तो इस चीज़ के लिए क्या करते थे भाई, ये पूरा सुपरवाइजिंग चलता था, मतलब उनके डायरेक्शन में जो कलेक्टर्स हैं वो क्या करते थे, ए-, एक विलेज से दूसरे विलेज जाते थे, विलेज टू विलेज जाते थे। क्यों जाते थे? घूमने जाते थे क्या? नहीं, काम दिया था ना इसलिए। क्यों जाते थे? इंस्पेक्टिंग द लैंड, लैंड का इंस्पेक्शन करना, क्या हालात है भाई, लैंड कैसा है, कोई खराबी तो नहीं, इंप्रूवमेंट की जरूरत है या नहीं, ये सारी चीज़ों को देखना। मेजरिंग द फील्ड, जो फील्ड्स है उनको मेजर करना, कितनी बड़ी क्या फील्ड है, ठीक है। And recording the customs and rights of different groups, जो दूसरे अलग-अलग ग्रुप्स हैं उनके क्या कस्टम्स हैं, उनके क्या अधिकार हैं, ये सबको क्या करना, मैनेज करना, ये सब देखना। तो ये सारी चीज़ों को देखने के लिए जो हॉल्ट मैकेंजी उन्होंने कलेक्टर भेजे हुए थे, उनका ये मानना था जो विलेज है उसको प्रिजर्व करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सोशल इंस्टीट्यूशन है। आया समझ में? तो क्या क्या करा उन्होंने, उन्होंने जो है कलेक्टर्स गए विलेज टू विलेज, जो कलेक्टर्स थे विलेज टू विलेज जाते थे, inspecting the land, measuring the field and recording the customs and rights of the different groups. आया समझ में? आगे बढ़े, नया सिस्टम, न्यू सिस्टम आया है, उसकी रिगार्डिंग बात हो रही है। The estimated revenue of each plot within a village was added up to calculate the revenue that each village Mahal had to pay. Village, village के लिए कौन सा टर्म यूज हो रहा है? महल।
विलेज के लिए कौन सा टर्म यूज हो रहा है? महल टर्म यूज हो रहा है विलेज के लिए, यानी गांव के लिए, ठीक है। The estimated revenue of each plot within a village was added up to calculate the revenue that each village had to pay. This demand was to be revised periodically, not permanently fixed. अभी महल क्या है पहले ही समझते, फिर ये मैं समझाऊंगी। ये मत सोचना कि बस मैम आगे बढ़ गई तो अब तो हो गया, अब तो भूल गई मैम, नहीं नहीं, मैम को याद रहता है। महल, in British revenue record, Mahal is a revenue state which may be a village or a group of village. मतलब महल क्या एक रेवेन्यू स्टेट है। Mahal is a revenue state which may be a village or a group of villages. मतलब जिसको हम विलेज और ग्रुप ऑफ विलेजेस कह सकते हैं। किसकी बात हो रही है? महल की, एक रेवेन्यू स्टेट है, ठीक है, जहां से बढ़िया अर्निंग होगी। तो the estimated revenue of each plot, जो भी एक एस्टिमेटेड रेवेन्यू निकलता था किसका, हर एक प्लॉट का, क्योंकि फील्ड वगैरह में भेजते थे ना ध्यान रखने के लिए, मेजर वगैरह करने के लिए, within a village was added up to the calculated revenue that each village had to pay. मतलब जो हर एक विलेज को पे करना पड़ता था उसमें बेसिकली एड अप करते जाते थे। This demand was to be revised periodically, not permanently fixed. ये जो डिमांड थी ये क्या थी, टाइम टू टाइम रिवाइज होती थी, मतलब इसमें टाइम टू टाइम बदलाव होते थे, चेंजेस होते थे, ठीक है, फिक्स नहीं थी। जैसे परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम था कि फिक्स था, यहाँ पे फिक्स नहीं था। ये गलती दोबारा नहीं करेंगे, तो इन्होंने क्या करा, टाइम टू टाइम पीरियडिकली ये रिवाइज होती रहती थी। The charge of collecting the revenue and paying it to the company was given to the village headman rather than the zamindar. अब बदलाव क्या हुए, जो चार्ज था, किस चीज का चार्ज था, चार्ज था रेवेन्यू कलेक्ट करने का और उसको पे करने का, वो कंपनी ने किसको दे दिया था, वो विलेज हेडमैन को दे दिया था, जो विलेज का हेड होंगे उनको दे दिया था, रादर देन जमींदार्स। मतलब अब जमींदार्स को ये रोल ना देके, ये रोल किसके पास था, ये रोल विलेजर्स के पास, जो है हेडमैन के पास था, ठीक है। तो the charge of collecting The charge of collecting the revenue and paying it to the company was given to the village headman rather than the zamindar. किसको दिया गया था? विलेज हेडमैन को, rather than zamindar. यहाँ पे मतलब जमींदारों को नहीं दिया गया, विलेज हेडमैन को दिया गया। This system came to be known as the Mahalwari settlement. इस सिस्टम को कहा, क्या कहा गया? इस सिस्टम को नाम दिया गया महलवारी सेटलमेंट। क्या नाम था? महलवारी सेटलमेंट। और ये महल किसके लिए बोल रहे हैं? विलेज के लिए बोल रहे हैं कि विलेज या विलेज की यूनिट क्या, जब रेवेन्यू एस्टेट है जहां से रेवेन्यू अर्न हो सके तो महल उसका नाम दे रहे हैं, किसको? विलेज को। तो इसी सिस्टम को क्या बोलते हैं? इस सिस्टम को बोलते हैं हम महलवारी सेटलमेंट। आया समझ में? नया सेटलमेंट आया है जिसमें क्या था कि रेवेन्यू की जो चीजें हैं वो क्या थी, टाइम टू टाइम रिवाइज होगी, पीरियोडिकली रिवाइज होगी, ऐसा नहीं कि फिक्स रहेगी परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम की तरह। फिर हमने क्या देखा, हमने ये देखा यहाँ जो ड्यूटी थी, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, किसको दे दी गई थी? विलेज हेडमैन को।
रादर देन जमींदार। पहले किसके पास थी? जमींदार को देते थे, वहां हमने पहले पढ़ा था, बट यहाँ पे ऐसा नहीं था। यहाँ पे किसको दे दी गई थी? यहाँ पे जो ड्यूटी दी गई थी विलेज हेडमैन्स को। आया समझ में? क्योंकि उनका जो मानना था, हॉल्ट मैकेंजी जिनको हमने देखा था, उनका मानना क्या था? उनका मानना ये था कि जो विलेज को प्रिजर्व करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, सोशल जो हमारा इंस्टीट्यूशन है इंपॉर्टेंट, तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आया समझ में? नया सिस्टम कौन सा पढ़ रहे हैं? ये है महलवारी सेटलमेंट। कोई कंफ्यूजन, दिक्कत, परेशानी तो नहीं? आगे बढ़े, चलो। और ये बताओ फटाफट से, आप लोगों ने लाइक कर दिया अभी कि नहीं करा? लाइक कर दिया? चलो। द मुनरो सिस्टम। अब कौन सा सिस्टम आया? मुनरो सिस्टम आया, ठीक है। इससे पहले हमने क्या पढ़ा? इससे पहले हमने परमानेंट सेटलमेंट पढ़ा सबसे पहले। उसके बाद अभी हमने क्या पढ़ लिया? उसके बाद हमने पढ़ लिया कौन सा? महलवारी सिस्टम। भूलना मत बार बार, ये क्या है? इंपॉर्टेंट है। अब मुनरो सिस्टम आया है। In the British territories in the south there was a similar move away from the idea of permanent settlement. भाई जो ब्रिटिश टेरिटरी की बात करें, जब साउथ में थी, जब ब्रिटिश टेरिटरी जहाँ पे साउथ में हो रखी थी, फैली हुई थी, मतलब सब जगह लगभग फैली गए थे, तो साउथ की बात हो रही है। There was similar move away from the idea of permanent settlement. ये जो परमानेंट सेटलमेंट का आइडिया था उसी से रिलेटेड भाई, उससे अब क्या था, एक हटना था। ये चीज कहाँ, साउथ की बात हो रही है। The new system that was devised came to be known as the Ryotwari, Ryotwar और रैयतवारी सिस्टम। मतलब भाई जब परमानेंट सेटलमेंट से जब परेशान होके अब उससे भी हटके एक नया सिस्टम चालू करना था, तो यहाँ पे कहाँ की बात हो रही है? साउथ में। कौन सा नया सिस्टम आया? New system came to be known as Ryotwar. कौन सा सिस्टम है? रैयतवार, जिसको हम रैयतवारी भी बोलते हैं। The new system that was devised came to be known as Ryotwar और रैयतवारी, ठीक है। It was tried on a small scale by Captain Alexander Read in some of the areas that were taken over by the company after the war with Tipu Sultan. अब क्या था, ये जो साउथ की बात हो रही है, तो मैसूर में थे ना टीपू सुल्तान, कहाँ थे, कहाँ के टाइगर थे भाई Tipu Sultan? Mysore of tiger, tiger का मैसूर कहा जाता था, मतलब मैसूर ऑफ टाइगर बोला जाता था उन्हें, ठीक है। अब साथ में क्या है, हमने देखा था कि वहां पे क्या करते थे, टीपू सुल्तान रूल करते थे, दैट मीन साउथ का एरिया, ठीक है। तो टाइगर का मैसूर उन्हें कहा जाता था। It was tried on a small scale. अब जो रैयतवारी सिस्टम की हम बात कर रहे हैं ना, ये पहले एक स्मॉल स्मॉल स्केल मतलब छोटे सी चीज पे ट्राई करा गया, छोटे लेवल पे ट्राई करा गया। मतलब इसको ऐसा नहीं है कि जो है ले आए कि भाई ये सेटलमेंट है सबको मानना है, तो एक छोटे पैमाने से चीज शुरू हुई। It was tried on a small scale by Captain Alexander Read. Small scale पे भाई इस सिस्टम को ट्राई करने की कोशिश करी, मैंने एक ट्रायल लिया basically. It was tried on a small scale By Captain Alexander Read. किसने करा था भाई? कैप्टन अलेक्जेंडर रीड ने। In some of the areas that were taken over by the company after the wars with the Tipu Sultan, मतलब उन एरियाज में किया गया था जो टीपू सुल्तान से एरियाज जीत लिया गया था ना, जब टीपू सुल्तान हार गए थे तो उन एरियाज में, उनमें कुछ एरिया में ये सिस्टम लागू किया गया। कौन सा सिस्टम, कौन सा सिस्टम आया? रेवतवार और Ryotwari system. Subsequently developed by Thomas Munro, this system was gradually extended all over South India. पहले हमने देखा स्मॉल स्केल पे स्टार्ट हुआ, बहुत ही छोटे पैमाने पे इन्होंने स्टार्ट करा। किसने स्टार्ट करा? अलेक्जेंडर रीड ने। बाद में इसको आगे किसने बढ़ाया, एक्सटेंड किसने करा? थॉमस मुनरो ने। पूरे साउथ में अब ये सेटलमेंट फैल गया। Subsequently developed by Thomas Munro, this system was gradually extended all over South India. मतलब जब थॉमस मुनरो आए तो उन्होंने उस चीज को और एक्सटेंड कर दिया। पहले कौन लाए? अलेक्जेंडर रीड लाए। छोटे उसमें इन्होंने जो है देखा कि चलो रेवतवारी सिस्टम को हम लाते हैं, तो छोटे स्केल पे स्टार्ट करा, देन इसको बड़े स्केल पे, मास स्केल पे कि ज्यादा से ज्यादा ये सिस्टम रहे पूरे साउथ में। किसने एक्सटेंड करा, इसको फैलाया, एक्सपांड करा? जो है थॉमस मुनरो ने। किसने? थॉमस मुनरो ने। कौन है ये? थॉमस मुनरो है, गवर्नर ऑफ मद्रास 1890 से 26, ये मद्रास के गवर्नर रहे हैं। कौन? थॉमस मुनरो। आगे बढ़े, कौन सा नया सिस्टम आ गया भाई? एक और सिस्टम आया हमारे पास, रेवतवारी सिस्टम, जो कहाँ है? साउथ में। ठीक है, चलो। Read and Munro felt that in the south there were no traditional zamindars. Read and Munro ने ये चीज देखी, ये चीज उन्होंने फील करी, नोटिस करी कि जो भाई साउथ के एरिया में कोई भी ऐसा ट्रेडिशनल जमींदार नहीं है, मतलब एक परंपरागत जमींदार, मतलब जो रहे, जिन्होंने जमींदारी की हो, ऐसा कुछ भी ट्रेडिशनल जमींदार कोई भी रहा नहीं है। The settlement, they argued, had to be made directly with the cultivators, ryots, who had tilled the land for generation. अब क्या था जो सेटलमेंट था, क्या कहता है settlement? Settlement they argued had to be made directly with the cultivators. मतलब ये था कि इसमें डायरेक्टली जो भी चीजें चलेगी, सेटलमेंट जो भी चलेगा डायरेक्टली कल्टीवेटर से चलेगा, बीच में कोई समीदार जो है जमींदार नहीं है, डायरेक्ट हम कल्टीवेटर से बात करेंगे। कल्टीवेटर कौन? जो फार्मिंग यानी फार्मर बेसिकली। तो this the settlement the settlement they argued had to made had to be made with cultivators ryot. Cultivators को क्या बोल रहे हैं? रेयोत बोल रहे हैं। Who had tilled the land for generation, भाई जिन्होंने पीढ़ियां जिन जिन्होंने भाई लैंड जो संभाला है, जिन्होंने देखा है, कल्टीवेशन किया है उनके। Their fields had to be carefully and separately surveyed before the revenue assessment was made. Munro thought that the British should act as paternal father figure protecting the ryots under their charge. Munro को क्या लगा कि जो भी रेयोत है, मतलब जो भी कल्टीवेशन कर रहे हैं, जो कल्टीवेटर है बेसिकली, इन्हीं को रेयोत कहा जा रहा है, याद रखना। किसको कहा जा रहा है रेयोत?
जो कल्टीवेटर्स हैं उनको रयोत कहा जा रहा है। तो भाई क्या था, इन्होंने ये देखा कि जब हम जो रेवेन्यू लेंगे, जब रेवेन्यू वगैरह रहेगा तो उनकी फील्ड को पहले हम केयरफुली और सेपरेटली सर्वे करेंगे। मतलब जो भी फील्ड में कैसी क्या चीज़ें हैं, क्या होना है, कितना उगाया है, कितना कैसा क्या जो है उपजाऊ मतलब फसलें उगी है, जो भी चीज़ें हैं बेसिकली फील्ड से रिलेटेड, तो क्या करेंगे पहले प्रॉपरली हम उसे एग्जामिन करेंगे। तो सर्वे होगा सेपरेटली और carefully. Before the revenue assessment was made, इससे पहले जब रेवेन्यू असेसमेंट बने, रेवेन्यू वगैरह का डेटा बने, उससे पहले हम क्या करेंगे, केयरफुली भाई इसको एक बार एग्जामिन करेंगे, ठीक है, सर्वे करेंगे, एग्जामिन करेंगे किसको, फिर फील्ड को। Munro thought that the British should act as paternal father, क्योंकि मुनरो को, मुनरो ने ऐसा बनाया था कि जो ब्रिटिशर्स हैं उनको जो है पैटर्नल फादर, मतलब बेसिकली कि जमीन के मालिक, जैसे कि भाई हाँ यही संभाल रहे हैं, यही ज़मीन के मतलब जो है मालिक यही संभालेंगे, तो बेसिकली हमें संभालना है हमारी ज़मीन है। तो ऐसा उन्होंने कहा कि ब्रिटिशर्स को ऐसा एक्ट करना चाहिए, ऐसा करना चाहिए। तो Munro thought that the British should act as a paternal father figures protecting the ryots under their charge. मतलब क्या करना चाहिए, जो है पैटर्नल फादर फिगर के तौर पर रहना चाहिए, और जो क्या करना चाहिए, प्रोटेक्ट करना चाहिए किनको, the ryots under their charge. जो रेयोट्स हैं, जो कल्टिवेटर्स हैं, इनके अंडर हैं, इनके चार्ज में, उनको प्रोटेक्ट करना, ठीक है। और डायरेक्ट, डायरेक्ट किससे डील करना है, उनसे, कल्टीवेटर से। आया समझ में, कौन लेकर आया ये, थॉमस मुनरो, ठीक है। आया समझ में, कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं। किसके बारे में पढ़ा हमने, रैयतवारी सिस्टम के बारे में। ऑल वॉज नॉट वेल, अब फिर भी क्या है, चीजें वेल नहीं थी। क्या था, Within a few years after the new system were imposed, it was clear that all was not well with them. भाई नए सिस्टम आए, नए नए सिस्टम आए, बट फिर भी ये समझ में आया कि सब कुछ सही नहीं था। ऑल वॉज नॉट वेल, हर चीज जो है, सब कुछ जो है सही नहीं था। Driven, driven by the desire to increase the income from land, land revenue officials fixed too high a revenue demand. अब क्या था भाई, ये डिजायर थी कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या लें, ज़्यादा से ज़्यादा लैंड, ज़्यादा से ज़्यादा मतलब जो है इनकम अर्न हो लैंड से, जो ज़मीन है उससे ज़्यादा से ज़्यादा पैसा हम खींच पाए, पैसा अर्न कर पाए। Revenue office officials fix too high a revenue demand, जिनको काम था रेवेन्यू अर्निंग का, जिनको काम था रेवेन्यू लेने का, उन्होंने क्या करा, बहुत ज़्यादा हाई भाई फिक्स कर दी revenue. Peasant were unable to pay, ryots fled the countryside and villages become deserted in many regions. अब क्या हो गया भाई, परेशान हो गए। क्यों परेशान नहीं होंगे कि आपकी बस इच्छा क्या है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग करनी है, ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू अर्न करना है, ये आपकी इच्छा है, तो इससे दिक्कतें होने लग गई थी। तो पीजेंट वर अनेबल टू पे। अब इसके कारण जब दिक्कतें होने लग गई थी, इनका लालच बढ़ गया था, जो पीजेंट थे, जो किसान थे, वो पे, पे नहीं कर पा रहे थे। They were unable to pay, ryots fled the countryside. अब जो रेयोट्स थे वो कहाँ भाई, कंट्री साइड से, मतलब थे ना विलेज में, वहाँ से चले गए। And villages became deserted in many regions. अब क्या था, धीरे धीरे चीज़ें लगभग खत्म सी होने लग गई। क्यों होगी? होगी ना, इतना ज़्यादा रेवेन्यू आप लगा रहे हैं, कहाँ से देंगे वो कल्टीवेटर्स, कहाँ से पे करेंगे बेचारे वो, तो इससे अच्छा ख़त्म। तो धीरे धीरे जो विलेज एरिया है वो ख़त्म सा होता जा रहा था, डेजर्टेड होने लग गया था, मतलब बंजर सा होने लग गया था। अब किसानी वगैरह इतनी नहीं हो रही थी। Optimistic officials had imagined that the new system would transform the peasant into rich enterprising farmers, but this did not happen. उनका ये मानना था, जो ऑप्टिमिस्टिक, ऑप्टिमिज्म का मतलब आपको पता है क्या होता है? ऑप्टिमिज्म का मतलब बताओ फटाफट से, चलो फटाफट से बताओ ऑप्टिमिज्म का मतलब क्या होता है। ऑप्टिमिज्म का मतलब होता है ना आशावादी, आशावादी। तो ऑप्टिमिस्टिक ऑफिशियल, जो भाई ऑफिशियल्स जो इतना सोच के बैठे थे कि हाँ फायदा होगा भाई, जो हमारे जो किसान भाई हैं, मतलब जो भाई तो क्या बोलेंगे, जो किसान है उनकी अर्निंग होगी, थोड़ा फायदा होगा, बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, उल्टा चीज़ें बंजर हो गई, वो तो भाग गए, ठीक है। उल्टा क्या हुआ भाई, वो पे नहीं कर पा रहे थे, चले गए। साथ में क्या हो गया भाई, जो काफ़ी एरिया था विलेज का कैसा हो गया था, डेजर्टेड, बंजर जैसा हो गया था। तो optimistic officials had imagine that the new systems would transform the peasant into rich enterprising. उनको ऐसा लगा कि भाई जो नया सिस्टम आया ना, इससे क्या होगा, अच्छी खासी अर्निंग होगी किनकी, जो गांव बेचारे जो कल्टीवेटर्स है, तो रिच एंटरप्राइजिंग बन जाएंगे। बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, but this did not happen, ऐसा कुछ भी नहीं हो पाया। आया समझ में? कोई कंफ्यूजन, दिक्कत, परेशानी तो नहीं आ गया ना समझ में? सो, हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा जो नए नए सिस्टम आए उनके बारे में। इस इस सिस्टम में हमने क्या पढ़ा, इसमें महलवारी सिस्टम पढ़ा, हमने जो मुनरो सिस्टम है वो पढ़ा, उससे पहले हमने रैयतवारी सिस्टम जो मुनरो ने जिसको एक्सपांड करा था वो सब पढ़ा। बट फिर भी हमने देखा इतना कुछ होने के बाद भी प्रॉब्लम थी, ऑल वॉज नॉट वेल, सब कुछ वेल नहीं था। इवन हालत क्या थे, बद से बदतर हो गए थे। सोचा था कि जो किसान है उनकी हालत में बदलाव होंगे, अच्छे रिच बनेंगे, बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। बहुत ही ज़्यादा ज़मीन जो है गाँव की बंजर हो गई, तो चीज़ें अच्छी नहीं थी। बाकी जो टॉपिक है हम आगे वाले जो नेक्स्ट वाले सेशन में हम कंप्लीट करेंगे। इसी के साथ ये वीडियो एंड होती है। अगर आप और भी वीडियो के लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो आप Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट पे देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं जैसे कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths crash course, spoken English courses आपको अच्छी क्वालिटी में और 100% फ्री अवेलेबल हैं। आप हमें अदर प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.